MyCartoonTV.
ये कहानी है रामपुर गांव की, जहां एक लड़की संध्या अपने माता पिता के साथ रहती थी। संध्या स्वभाव से बहुत शांत और अच्छी लड़की थी। संध्या जब छोटी थी तब उसकी लंबाई सही थी, पर जैसे जैसे वो बड़ी होती गई उसकी लंबाई बढ़नी बंद हो गई। अब उसकी लंबाई अपनी उम्र के बच्चों से कई ज्यादा कम थी, जिस कारण उसके माता पिता को उसकी ये हालत देखकर बहुत ही चिंता रहने लगी, क्योंकि गांव के सभी लोग उसको बौनी और नाटी कहकर बुलाते थे, जिस कारण संध्या बहुत ही उदास रहती थी। संध्या गांव के ही एक स्कूल में पढ़ती थी। कद में छोटी होने की वजह से उसकी कक्षा के बच्चे उसे चिढ़ाते थे। संध्या को ये बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता था। अब तो संध्या को ये सब बातें बहुत ही परेशान करने लगी थी, जिस वजह से वो अब कुछ चिड़चिड़ी सी रहने लगी थी। एक दिन स्कूल की लाइब्रेरी में
अरे संध्या, जरा मुझे वो ऊपर से एक बुक निकाल कर देना। क्या रे रीता, क्यों तेरी लंबाई क्या अब इस संध्या से भी छोटी हो गई क्या?
रीता बैठी हुई थी तो वो बैठे बैठे हाथ ऊपर करके कहती है,
हाँ रे, देखना।
ऐसा कहकर वो दोनों हंसने लगती हैं। संध्या को ये सुनकर बहुत ही गुस्सा आता है और रोना भी, पर वो बिना कुछ कहे वहां से चली जाती है। स्कूल के छुट्टी के बाद भी उसकी कक्षा के बच्चे उसको चिढ़ाते हुए घर जाते हैं तो संध्या रोते रोते अपने घर आ जाती है। उसको रोता हुआ देखकर संध्या की माँ कमला उससे पूछती है,
क्या हुआ संध्या, तुम रो क्यों रही हो? माँ देखो ना, मेरी कक्षा के सारे बच्चे मुझे हर रोज चिढ़ाते हैं, मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। चुप हो जा मेरी बच्ची। अरे बच्चे तो कुछ भी कहते हैं, इतनी छोटी छोटी बात पर ध्यान नहीं देते। माँ, मैं और बच्चों की तरह क्यों नहीं हूँ? ना ना मेरी बच्ची, तू भी और बच्चों के जैसी ही थी। वो तो पता नहीं किस बीमारी के कारण तेरी लंबाई बढ़ना बंद हो गई। हमने सब जगह दिखाया तुझे, पर कोई फायदा नहीं हुआ।
ऐसा सुनकर संध्या रोते रोते घर से बाहर चली जाती है। रोते रोते वो जंगल में पहुंच जाती है। वहां एक पेड़ के नीचे बैठकर रोने लगती है।
हे भगवान, तूने मुझे ऐसा क्यों बनाया है? मुझे भी तो बाकी सबकी तरह ही बनाना था। मुझे सब लोग चिढ़ाते हैं, मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। कोई भी मुझे अपने साथ नहीं खिलाता, सब मुझे बोनी बोनी कहते रहते हैं।
उसकी रोने की आवाज सुनकर उस पेड़ के ऊपर बैठी एक चुड़ैल उसके पास आती है और उसके रोने का कारण पूछती है।
क्यों इस जंगल में बैठकर रो रही हो?
अचानक से जंगल में किसी की आवाज सुनकर संध्या चौंक जाती है और अपने आंसू पोंछ कर देखती है तो उसको वहां एक चुड़ैल दिखाई देती है। चुड़ैल को देखकर संध्या डर जाती है। चुड़ैल का कद भी बिल्कुल संध्या की तरह ही था, जिस तरह से वो देखने में बहुत ही डरावनी लग रही थी।
च, च, चुड़ैल, अरे बाप रे, ये कहाँ से आ गई?
ऐसा कहकर वो जोर जोर से रोने लगती है।
मत रो मेरी बच्ची, मेरी कहानी भी बिल्कुल तेरे ही जैसी है। मतलब? मैं भी बचपन में तुम्हारी ही तरह थी। मुझे भी मेरी सारी सहेलियां बौनी बौनी कहकर चिढ़ाती थी और कई बार तो मुझे अपने साथ खिलाती भी नहीं थी। मेरे पिताजी के पास बहुत पैसा था, उनके पैसों की वजह से मेरी शादी भी हो गई थी, पर उन लोगों को मेरे पैसों से प्यार था। शादी के बाद उन्होंने मुझे पैसे के लिए परेशान करना शुरू कर दिया था, जिस वजह से एक दिन मैंने आत्महत्या कर ली। पर मेरे मरने के बाद भी मुझे मुक्ति नहीं मिली, इसलिए मैं यहाँ वहाँ भटकने लगी। आज मैं इस पेड़ पर बैठी थी। पर आपको कैसे पता चला कि मेरे दोस्त मुझे बौनी बौनी कहकर बुलाते हैं? वो मैंने तुम्हारी सारी बातें सुन ली थी। तुम यहाँ इस पेड़ के नीचे बैठकर रोते रोते खुद से ही बात कर रही थी। आपके साथ भी बुरा हुआ।
उसके बाद संध्या चुड़ैल को सारी बात बता देती है। उसकी बात सुनकर चुड़ैल कहती है,
तुम मुझसे डरो मत, मेरे पास एक उपाय है, मैं तुम्हारी मदद करूंगी। वो कैसे? मैं तुम्हारी दोस्त बनकर तुम्हारी मदद करूंगी। जो तुमको परेशान करेगा हम दोनों मिलकर उसको सबक सिखाएंगे। पर कैसे? आपको देखकर तो सब डर कर भाग जाएंगे। तुम चिंता मत करो, मैं अपनी जादुई शक्तियों का प्रयोग तुम्हारी मदद करने के लिए करूंगी। और हाँ, मैं सिर्फ तुमको ही दिखाई दूंगी, किसी और को नहीं। अच्छा, ये तो बहुत अच्छी बात है। अब हम दोनों मिलकर उन लोगों को सबक सिखाएंगे जो मुझे परेशान करेगा या चिढ़ाएगा। हाँ, पर पहले तुम्हें मुझे एक वादा करना होगा। कैसा वादा? यही कि तुम ये बात किसी को नहीं बताओगी कि मैं तुम्हारी मदद कर रही हूँ, वरना मेरी सारी शक्तियाँ कम हो जाएंगी। ठीक है, मैं आपसे ये वादा करती हूँ कि मैं ये बात किसी को भी नहीं बताऊंगी।
उसके बाद संध्या और चुड़ैल संध्या के घर जाते हैं। अगले दिन संध्या स्कूल जाती है तो चुड़ैल भी संध्या के साथ साथ उसके स्कूल जाती है। पहले की तरह ही उसकी कक्षा की लड़कियां उसको बौनी बौनी कहकर चिढ़ाने लगती हैं।
ये लो जी, आ गई हमारी बौनी रानी।
उसकी बाकी सहेलियां हंसने लगती हैं। संध्या को ये देखकर गुस्सा आता है। उसका गुस्सा होता देखकर रीता कहती है,
<laughs> अरे देखो देखो, महारानी को गुस्सा आ रहा है। हाँ हाँ, बच के, कहीं बौनी रानी के सैनिक हमको पकड़कर जेल में ना डाल दें। देखो तुम लोग, मैं कह रही हूँ, मुझे चिढ़ाना बंद कर दो। किसी को बेवजह परेशान करना ठीक नहीं होता। चल चल, हमें मत सिखा कि हमें क्या करना है, बौनी कहीं की। अब बौनी को बौनी ना कहे तो क्या कहे? बौनी बौनी बौनी। <laughs>
ये सब बोलकर उसकी सारी सहेलियाँ हंसने लगती हैं। संध्या के साथ खड़ी चुड़ैल ये सब देख रही होती है। संध्या रोते हुए कहती है,
देखो, तुम लोग मुझे परेशान करना बंद कर दो। कभी भी अपने ऊपर घमंड नहीं करना चाहिए। कहीं ऐसा ना हो कि तुम भी मेरी तरह ही दिखने लग जाओ और फिर सब लोग भी तुम्हारा मजाक बनाना शुरू कर दें। चुप कर बॉनी, हमें तेरा ये ज्ञान नहीं चाहिए। <laughs>
ऐसा कहकर उसकी सारी सहेलियाँ वहाँ से चली जाती हैं। उनके जाने के बाद संध्या उस बौनी चुड़ैल से कहती है,
देखा आपने, ये लोग कैसे मेरा मजाक उड़ाते हैं। मुझे रोज ऐसे ही परेशान करते हैं, जब देखो आते जाते मेरा मजाक बनाते हैं। तुम बिल्कुल भी चिंता मत करो, मैं इनको इनके इस किए के लिए सबक जरूर सिखा के रहूंगी। पर आप ऐसा क्या करोगी? तुम वो सब मुझ पर छोड़ दो और बस चुपचाप देखती जाओ मैं कैसे इनको सबक सिखाती हूँ। कल सुबह ये लड़कियां अपनी शक्ल देखना भी पसंद नहीं करेंगी। देखना कैसे ये सबसे अपनी शक्ल छुपाती फिरेंगी। इनको समझाने का ये सही तरीका है, इनको ऐसे ही समझ आएगा।
अगले दिन जब संध्या स्कूल जाती है तो देखती है कि उसकी कक्षा की लड़कियों की शक्ल पर जगह जगह दाने हो रखे हैं और पहले से दिखने में भी कद छोटी लग रही हैं। उनकी ये हालत देखकर संध्या को समझने में जरा सी भी देर नहीं लगी कि उस चुड़ैल ने ही इनका ये हाल किया है। वो उनके पास जाती है और पूछती है,
अरे ये तुम तीनों को क्या हुआ? हमें नहीं पता। ये देखो हमारे चेहरे पर दाने और हमारा कद भी कुछ कम हो गया है पहले से। कुछ भी समझ नहीं आ रहा है, ये क्या हो रहा है। देखा, अगर तुम बेवजह किसी का दिल दुखाते हो तो तुमको अपने उस काम के लिए कभी ना कभी सजा जरूर मिलती है। तुम लोगों ने मुझे बहुत परेशान किया था ना, अब देखो खुद की हालत। ये सब तुम्हारे बुरे कामों का ही नतीजा है। अब सब लोग तुम पर भी हंसेंगे। तू चुप कर बॉनी, अपना ये भाषण किसी और को सुनाना। हम पहले से ही परेशान हैं बॉनी कहीं की।
ऐसा कहकर वो लोग वहाँ से चली जाती हैं। उनके जाने के बाद संध्या उस बौनी चुड़ैल से फिर कहती है,
इनको तो अभी भी अपनी किसी गलती का एहसास नहीं है और ये तो मुझे अभी भी चिढ़ा रही हैं। बताओ अब क्या करें हम? लगता है मुझे जिंदगी भर यही सुनना पड़ेगा। अब मुझे इन सब की आदत डाल लेनी चाहिए। तुम चिंता मत करो संध्या, कल मैं इनकी हालत और भी खराब कर दूंगी, तब देखना ये कैसे नहीं सुधरती। ये नहीं सुधरने वाली हैं।
तुम चिंता मत करो, मैं इनका पीछा जब तक नहीं छोड़ूंगी जब तक इन लोगों को अपनी गलती का एहसास ना हो जाए। क्या आपको लगता है कि इन लोगों को कभी भी अपनी गलती का एहसास होगा? हाँ हाँ होगा। और देखना, जब तक ये तुमसे माफी ना मांग ले तब तक मैं इनको ऐसे ही परेशान करूंगी। मैं नहीं चाहती जो कुछ भी मेरे जीवन में मेरे इस बौनेपन के कारण हुआ है वो सब तुम्हारी जिंदगी में भी हो। तुम बिल्कुल भी चिंता मत करो, सब कुछ ठीक हो जाएगा, मेरा भरोसा रखो।
संध्या अगले दिन स्कूल आती है तो उसको वो तीनों आज स्कूल में दिखाई नहीं देती हैं। ये सब देखकर संध्या थोड़ा परेशान हो जाती है। यहाँ वहाँ पता करने पर पता चलता है कि वो लोग आज स्कूल नहीं आई हैं। स्कूल से छुट्टी के समय संध्या उनके घर जाती है तो वो उनकी हालत देखकर हैरान हो जाती है। उन तीनों की हालत तो पहले से और भी ज्यादा खराब थी।
शायद इसी वजह से ये लोग आज स्कूल नहीं आई थी।
उनकी शक्ल तो देखने में बहुत ही खराब लग रही थी। कद उनका संध्या से भी छोटा हो गया था। उनकी हालत देखकर संध्या को बहुत ही दुख होता है। शाम को वो तीनों मिलकर संध्या के घर आती हैं।
अरे ये क्या बना लिया है तुम लोगों ने? संध्या, शायद तुम सही कह रही थी, हमने तुम्हारे साथ बुरा बर्ताव किया था, उसकी सजा हमको मिली है। हाँ, हम तुम्हें रोज चिढ़ाते थे, हमने ये कभी नहीं सोचा था कि तुमको कितना बुरा लगता होगा। हाँ, मुझे बहुत दुख होता था जब तुम तीनों मुझे चिढ़ाते थे। तुम लोगों ने हमेशा ही मेरा मजाक उड़ाया है, कभी भी मुझे अपने साथ नहीं खेलने दिया। संध्या, तुम हम लोगों को माफ कर दो, हम अब आगे से तुम्हारे साथ कभी बुरा बर्ताव नहीं करेंगे। हाँ, और बाकी तो हम लोगों को अपनी इस गलती की सजा भी मिल ही रही है। हाँ, हमने तुम्हारा बहुत दिल दुखाया है, ये इसी की सजा भगवान ने हमें दी है।
ऐसा कहकर वो तीनों उससे माफी मांगने लगती हैं। माफी मांगकर वो लोग उसके घर से चली जाती हैं। उनके जाने के बाद चुड़ैल संध्या से कहती है,
देखा, अब इनको मिल गई ना इनकी गलती की सजा। इनको भी पता चला ना कि किसी को बेवजह परेशान करने से क्या होता है। अब अपने ऊपर बात आई तो कितना परेशान हो गई ये सब एक ही दिन में। हाँ, ये सब तो ठीक है, पर मुझे इनको इस हालत में देखकर बहुत दुख हो रहा है। तुम इनको पहले जैसा कर दो। तुम बहुत अच्छी हो संध्या, तुम्हारा दिल बहुत बड़ा है। इन लोगों ने हमेशा तुमको कितना परेशान किया, फिर भी तुम इनकी मदद करना चाहती हो। मैं इनको कल सुबह तक ठीक कर दूंगी, तुम चिंता मत करो। अरे कम से कम एक दिन तो इनको ऐसे ही रहने दो। ठीक है, पर आप कल पक्का इनको सही कर देना। ठीक है ठीक है।
अगले दिन संध्या स्कूल जाती है तो वो देखती है उसकी तीनों सहेलियां फिर से पहले जैसी हो गई हैं। वो संध्या को देखकर उसके पास आती है और कहती है,
देखो संध्या, हम लोग बिल्कुल ठीक हो गए। हाँ, हमने कल तुमसे माफी मांगी ना और देखा हम लोग ठीक भी हो गए। हाँ, और अब हम तुमको कभी नहीं चिढ़ाएंगे। हमको समझ में आ गया है कि जो जैसा है वो वैसा ही अच्छा है। हमें कभी भी किसी के रंग रूप और आकार को लेकर उसका मजाक नहीं बनाना चाहिए।
संध्या अब खुश हो जाती है। अब कोई भी उसको तंग नहीं करता था। उसकी भी अब सहेलियां बन गई थी जिसके साथ वो खेलती थी। बौनी चुड़ैल संध्या को खुश देखकर वहां से चली जाती है और वापस जाकर उस पेड़ पर बैठ जाती है, शायद फिर किसी और संध्या जैसे लोगों की मदद करने के लिए।
एक बार अंधेरी रात में एक गाड़ी तेज रफ्तार से गांव के रास्ते से गुजर रही थी। तभी रास्ते में गाड़ी का बैलेंस बिगड़ जाता है और वो खाई में गिर जाती है। वहां पर एक गांव वाला देख रहा होता है और वो वहां जाकर देखता है तो उसे एक लड़की दिखाई देती है जो मदद मांगने के लिए उसके पास आती है। बाबा, मेरी मदद करो, मैं और मेरा पति बहुत घायल हो चुके हैं। अगर आप लोगों ने मेरी मदद की तो मेरे पति बच जाएंगे। वो गाड़ी में बेहोश खाई में हैं, गिर चुके हैं।
बेटे, मैं एक बुजुर्ग आदमी हूँ, चाह कर भी तेरी मदद नहीं कर सकता। तू गांव में जा, वहां तू मदद मांग, कोई ना कोई तेरी मदद जरूर कर देगा।
वो लड़की गांव में जाती है और एक एक का दरवाजा खटखटाती है, लेकिन इतनी भयंकर ठंड पड़ने के कारण उस लड़की की मदद कोई नहीं करता। कोई भी अपना दरवाजा खोलकर बाहर नहीं निकलता और वो लड़की निराश होकर वापस अपने पति के पास गाड़ी में आ जाती है। तब तक उसका पति मर चुका होता है। वो भी दुखी होकर खाई में कूदकर आत्महत्या कर लेती है। अगले दिन लोगों को जब पता चलता है कि क्या हुआ तो वो लोग खाई वाली जगह पर जाते हैं।
लगता है गाड़ी नीचे गिर गई है और दोनों की मौत हो गई है। अब इसमें कोई क्या कर सकता है? गलती तो इन्हीं की थी जो इतनी तेज रफ्तार से गाड़ी चला रहे थे। हाँ हाँ, तुम सही कह रहे हो। गांव के रास्ते से कौन इतनी तेज गाड़ी भगा कर ले जाता है? माना कि उनकी गलती थी जो इतनी तेज गाड़ी चला रहे थे, लेकिन लड़की जिंदा थी। जब वह रात में तुम लोगों से मदद मांगने के लिए तुम लोगों के घर पर खटखटा रही थी, लेकिन तुम लोगों में से किसी ने उसकी आवाज नहीं सुनी।
गांव वाले देखकर वापस चले जाते हैं। अगली रात को एक आदमी के घर पर दरवाजों पर खट-खट की आहट होती है और एक लड़की बोलती है, बाहर आओ केशव, मैं तुम्हारा इंतजार कर रही हूँ। लड़की की आवाज सुनकर केशव खुशी से दरवाजा खोलता है और सामने एक बेहद सुंदर लड़की को देखता है।
लड़की चली जाती है और केशव उसके पीछे पीछे उसका पीछा करते हुए खाई में गिर जाता है और उसकी मौत हो जाती है। लोगों को पता चलता है और वो लोग फिर से खाई की तरफ़ जाते हैं और देखते हैं कि केशव मर चुका है।
अरे ये केशव कैसे मर गया? मेरे दोस्त, तुझे क्या हो गया था जो तू यहाँ आकर अपनी जान खो बैठा?
लोग वहाँ पर चर्चा करके एक एक करके वापस अपने घर चले जाते हैं। कई दिनों तक जब ऐसे ही रात को दरवाजे पर दस्तक होती है और एक एक घर का मर्द खाई में गिरा हुआ सुबह मिलता है तो लोगों को कुछ गड़बड़ लगने लगती है।
अरे ऐसा कैसे हो सकता है कि सुबह लोग ऐसे ही खाई में मरे हुए मिलते हैं? इसके पीछे ज़रूर कोई कारण है। हाँ, मुझे भी यही लगता है।
वो लोग इसके उपाय के लिए पंचायत बुलाते हैं। पंचायत में वो बूढ़ा आदमी भी आया हुआ था।
अरे बेवकूफो, ये उस लड़की की आत्मा ही को रही है जो मरने के बाद चुड़ैल बन गई है। वो अभी भी उस कार में बसती है। तुम जाकर उससे बात करो, शायद वो तुम्हें छोड़ दे। अरे क्या ये चुड़ैल कर रही है? अब तो हमें उसके पास जाकर उससे माफ़ी मांगनी चाहिए।
वो लोग खाई के नीचे जाकर उस टूटी फूटी गाड़ी में उस चुड़ैल को बैठा हुआ देखते हैं और उससे माफ़ी मांगते हैं।
हमें माफ कर दो, हमने तुम्हारे साथ बुरा किया, अब हमें छोड़ दो, तुम काफी जाने ले चुकी हो। हाँ, हम लोग अपने किए पर बहुत शर्मिंदा हैं, हमें जाने दो।
<laughs> जब तक मैं तुम्हारे गाँव के एक एक आदमी को मार नहीं डालूँगी, तब तक मैं ऐसे ही एक एक करके तुम लोगों को रात में ले जाती रहूँगी और मारती रहूँगी। तभी धर्म को गुस्सा आ जाता है और वो उस पर पत्थर फेंकने लगता है।
यह ले लो, यह ले तो और मर जा तू, तू बहुत बुरी है शैतान चुड़ैल कहीं की।
चुड़ैल गायब हो जाती है। अगली रात फिर से एक आदमी के दरवाजे पर खटखट होती है। राघव की पत्नी उसे समझाती है, आप आप कहीं नहीं जाएँगे जी, इस बार दरवाज़ा मैं खोलूँगी और देखती हूँ वो चुड़ैल कैसे आपको ले जाती है। आरती दरवाज़ा खोलती है और सामने एक बहुत ही सुंदर लड़की को देखती है। मैं जानती हूँ तू चुड़ैल है और मेरे पति को ले जाने आई है, लेकिन मैं उन्हें कहीं नहीं जाने दूँगी। चुड़ैल अपने असली रूप में आ जाती है और हंसने लगती है। <laughs> जब तक इस गाँव के एक एक आदमी को मार नहीं डालूँगी तब तक चैन से नहीं बैठूँगी। और वो आरती के आर पार निकल जाती है और जैसे ही राघव उसे देखता है वो उसके पीछे चलने लगता है।
<laughs> ले, देख ले अपने पति को आखिरी बार, मैं ले जा रही हूँ उसे और उसका भी अंजाम वही करूंगी जो बाकियों का हुआ है। आरती अपने पति राघव को आवाज लगाती है, आप क्यों मेरी बात नहीं सुन रहे हो? ये चुड़ैल है, आप क्यों उसके पीछे जा रहे हो? अरे मेरी बातें आप पर कोई असर क्यों नहीं कर रही हैं? मैं आपको नहीं जाने दूंगी। वो राघव के पैरों में लिपट जाती है, लेकिन राघव फिर भी चलता रहता है, जैसे उसको अपने शरीर पर कोई वश नहीं था। आरती दूसरों लोगों की तरह ही सबको आवाज लगाती है, अरे कोई तो बचाओ, अरे वो चुड़ैल मेरे पति को ले जा रही है। कुछ लोग बाहर निकल कर आते हैं। घर की औरतें चुड़ैल पर पत्थर मारने लगती हैं, लेकिन जैसे ही उनके घर वाले चुड़ैल पर नजर डालते हैं वो भी एक मंत्र में बन जाते हैं और बिना कुछ बोले उस चुड़ैल के पीछे जाने लगते हैं। हे भगवान, ये चुड़ैल तो मेरे पति को भी ले जा रही है, अरे कोई रोको, अरे कोई तो बचाओ। और जितने भी लोग बाहर घर के निकले थे, सारे लोग अगली सुबह खाई में मरे हुए मिलते हैं। सभी लोग उस बूढ़े बाबा के पास जाते हैं और उससे मदद मांगते हैं।
बाबा कुछ तो करो, इस चुड़ैल से आजादी दिलाने का कोई तो उपाय करो। इस गांव में कोई नहीं है तुम्हारे सिवा जिसे वह चुड़ैल कुछ नहीं कहती। ठीक है, मैं उस चुड़ैल से बात करूंगा। तुम सभी लोग अपने घर के बाहर चुड़ैल मत आना लिख लेना। मैं उस चुड़ैल को समझा दूंगा, जिस घर के बाहर ये लिखा होगा उस घर पर हमला नहीं करेगी।
बूढ़ा चुड़ैल के पास जाता है।
चुड़ैल बेटा, अगर तुम मेरी एक बात मान लो तो मैं अपनी जिंदगी को सफल मानूंगा।
चुड़ैल उस बूढ़े की बहुत इज्जत करती थी, इसीलिए वो कहती है, सिर्फ आप ही हैं जिन पर मुझे कोई गुस्सा नहीं है। आप जो भी कहेंगे वो मैं मानूंगी।
बेटा, तुम जिस भी घर के बाहर चुड़ैल मत आना लिखा हुआ देखो, तुम उस घर का दरवाजा मत खटखटाना और उसके आदमी को मत ले जाना।
<laughs> अगर ये बात किसी और ने कही होती तो मैं उसे जिंदा खा लेती, लेकिन बाबा आपने कहा है और आपकी ही यही इच्छा है तो ठीक है। जिस भी घर के बाहर चुड़ैल मत आना लिखा होगा मैं उस घर के आदमी को नहीं ले जाऊंगी, लेकिन बाकी सारे घरों पर मेरी नजर रहेगी। <laughs> इतना कहकर चुड़ैल गायब हो जाती है। तभी गांव में प्रताप और श्याम की लड़ाई हो जाती है।
तूने बेईमानी की है श्याम, मैं तुझे जिंदा नहीं छोड़ूंगा।
झूठ मत बोल प्रताप, मैंने तेरा कोई नुकसान नहीं किया है। तू अपनी किस्मत से हारा है। मैंने तुझसे पहले ही जुआ खेलने के लिए मना किया था। यह सारी बेकार की बातें हैं। तूने मुझे पैसे दे दिए होते तो मैं जुआ जीत जाता, लेकिन नहीं, अब तू देख मैं तेरा क्या करता हूँ।
इतना कहकर प्रताप वहां से चला जाता है। कुछ दिनों तक चुड़ैल उन लोगों पर हमला नहीं करती, क्योंकि गांव के सभी लोगों ने अपने घर के बाहर चुड़ैल मत आना लिखा हुआ था। प्रताप ये बात समझ जाता है और श्याम के घर के बाहर चुड़ैल मत आना का मत काट देता है। और जब चुड़ैल रात को आती है तो श्याम के घर पर खटखटाती है। श्याम दरवाज़ा खोलता है और चुड़ैल को देखता है तो डर जाता है और फिर मंत्र में बंध जाता है। <laughs> तू खुद को बहुत होशियार समझ रहा था, लेकिन किसी ने तेरा चुड़ैल मत आना काट दिया है। अब तू भी बाकी लोगों की तरह मर जाएगा। आजा, मेरे पीछे आजा, मैं तुझे तेरे जीवन के आखिरी सफर पर ले जा रही हूँ। <laughs> आजा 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 आजा। और चुड़ैल उसे अपने पीछे ले जाती है और खाई में गिरा देती है, मार देती है। प्रताप अब जुए में जो भी पैसे हारता, सामने वाले को धमकी देकर आता कि अगर उसने उसका पैसा नहीं दिया तो कल सुबह वो हमारे घर आएगा, और ऐसा ही होता है। सभी लोग फिर से बूढ़े के पास जाते हैं।
बाबा, वह चुड़ैल तो फिर से हम लोगों को मार रही है, अब हम क्या करें? बेटा, चुड़ैल सिर्फ उन लोगों को मार रही है जिनके घर के बाहर चुड़ैल मत आना की बजाय चुड़ैल आना लिखा हुआ है। तुम में से कोई अपनी दुश्मनी निकालने के लिए गांव वालों के लिखे हुए मत को मिटा रहा है।
गांव वाले समझ जाते हैं कि ये प्रताप की हरकत है और रमेश अगले दिन प्रताप के घर के आगे मत काट देता है और छुपकर देखता है। वो देखता है चुड़ैल आ जाती है और प्रताप को ले जाती है, लेकिन जैसे ही रमेश उसे देखता है, रमेश भी उसके साथ चला जाता है और अगली सुबह रमेश और प्रताप दोनों की लाशें मिलती हैं।
रमेश ने मुझे कल बताया था कि वो प्रताप के घर पर मत काट देगा और रमेश के घर पर चुड़ैल मत आना लिखा हुआ था, फिर भी चुड़ैल उसे लेकर चली गई। अब हमें कोई नहीं बचा सकता।
तभी गांव में एक बहरूपिया आता है। वो गांव वालों को दिन में काफी मनोरंजन करके दिखाता था और जब रात होने वाली होती है तो वो धर्म के घर पर रुक जाता है। धर्म उसे सारी बात बता देता है।
ठीक है, मैं कल ही तुम लोगों को उस चुड़ैल से मुक्ति दिला दूंगा। बस तुम लोग खाई के नीचे एक बहुत बड़ी आग का प्रबंध करो।
अगली रात बहरूपिया धर्म के घर के आगे चुड़ैल आना लिख देता है और खुद एक वेश बनाकर दरवाजे के सामने खड़ा हो जाता है। चुड़ैल दरवाजा खटखटा आती है और बहरूपिया उसे खोल देता है। चुड़ैल उसे देखती है और रोने लगती है। दीपक, क्या ये तुम हो? तुम तो मर चुके थे, लेकिन फिर तुम यहाँ कैसे आ गए?
हाँ, मैं एक बार और आ गया हूँ और मैं चाहता हूँ कि इस बार हम दोनों इस आग में कूद जाएं और हमेशा हमेशा के लिए इस गांव को छोड़कर चले जाएं।
बहरूपिया पर चुड़ैल का जादू का असर नहीं होता। ठीक है, मैंने तुम्हें पहले भी बचाने की कोशिश की थी ताकि हम लोग साथ रह सकें, लेकिन ऐसा नहीं हो पाया। चलो इस बार हम लोग मुक्त होकर एक साथ हो जाएंगे। बहरूपिया और चुड़ैल दोनों खाई के पास जाते हैं। गांव वाले बहरूपिये के बताए हुए रास्ते के अनुसार खाई में आग लगाकर जलाकर बैठे हुए थे और एक गांव वाला पेड़ पर रस्सी पकड़े हुए बैठा हुआ था ताकि जैसे ही बहरूपिया कूदे वो उसे रस्सी से ऊपर खींच ले। तैयार हो ना, अब हम लोग हमेशा हमेशा के लिए साथ रहेंगे।
हाँ, चलो कूद जाते हैं।
और दोनों कूद जाते हैं। चुड़ैल आग में गिर जाती है और बहरूपिया रस्सी पकड़कर झूलने लगता है।
ऊपर खींचो मुझे, अब तुम लोगों की समस्या हमेशा के लिए दूर हो गई है। हम लोग तुम्हारा धन्यवाद कैसे करें भैया, कुछ समझ में नहीं आ रहा।
और उस दिन के बाद से गांव वालों को कभी चुड़ैल नहीं दिखाई दी।